योगी सरकार ने वर्ष दो हज़ार उन्नीस और बीस का बजट पेश किया है। ऐसे में प्रगतिशील समाजवादी पार्टी प्रमुख शिवपाल सिंह यादव ने योगी सरकार के इस बजट को निराशाजनक बताया है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि यूपी का बजट निराशाजनक, दिशाहीन और उद्देश्य विहीन है।
खोखला टाइप बजट है। मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा निराशाजनक बजट कुछ हो नहीं सकता। ये कोई बच्चा जैसे बैठ के बना दे, पिछले साल की कॉपी पर उठाए और उसी जवाब को दोबारा लिख दे, कुछ उस टाइप का बजट है ये। और इसमें ऐसा कुछ भी नहीं कुछ आकर्षक लग रहा हो, न रोजगार के लिए कुछ है, न शिक्षा के लिए कुछ खास बड़ा कोई नई योजना है। और पाँच लाख करोड़ के आसपास का बजट है, केवल बाईस हजार करोड़ रुपया कुछ नई योजनाओं के लिए दिया है, जो ऊँट के मुंह में जीरे की तरह है। चीनी मिलों के लिए जो चीनी मिलें बंद पड़ी हैं उसके लिए पचास करोड़ और पच्चीस करोड़ में बहुत ही छोटी राशि रखी गई है, जबकि गन्ना मिल बहुत परेशान है और वो मुख्य एजेंडे में होना चाहिए था। तो किसान, जवान या कोई भी क्षेत्र देखा जाए, मुझे लगता है कि इससे अधिक बोरिंग बजट मैंने शायद कभी नहीं देखा। ये बजट ऐसा जिसमें कोई प्रतिक्रिया भी व्यक्त की जाए।